आप सभी को मेरा नमस्कार। दोस्तों, आज के वीडियो में हम RBI Grade B की कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। जब अक्सर लोग जब RBI Grade B की तैयारी करते हैं और जब जॉब में जाते हैं तो कई बार ये चीज़ें उनके लिए नेगेटिव हो जाती है, क्योंकि आपको पहले से इन सब चीज़ों के बारे में पता नहीं रहता है। दिक्कत क्या होती है, जब हम किसी भी जॉब के बारे में बात करते हैं तो हम पॉजिटिव्स तो उस जॉब के देख लेते हैं, लेकिन कुछ एक ऐसी नेगेटिव चीज़ें होती है उसकी जो हमको पता नहीं रहती है। तो बाद में जाने के बाद, क्योंकि जो RBI Grade B बनता है वो ऑब्वियसली वो पढ़ने में अच्छा इंसान होता है, उसकी स्किल्स अच्छी होती है, क्योंकि आरबीआई में प्लेसमेंट लेना इतना आसान नहीं होता है, आपको तीन से चार फेज़ के अंदर गुजरना पड़ता है एक RBI Grade B बनने के लिए। तो सबसे पहली चीज़ तो इसकी ये रहती है कि आपको होम पोस्टिंग नहीं मिलती है। अगर आप मान लो किसी बड़ी मेट्रो सिटीज़ से हैं तो आपको कुछ टाइम के लिए अपने पूरे टेन्योर में होम पोस्टिंग मिल सकती है, लेकिन लाइफ टाइम के लिए आपको होम पोस्टिंग नहीं मिलेगी। जैसे आईबीपीएस वगैरह में होता है, एसबीआई में होता है कि अगर आप क्लरिकल पोस्ट पे ज्वाइन करते हैं या आरबीआई असिस्टेंट में आप क्लरिकल पोस्ट पे ज्वाइन करते हैं तो IBPS Clerk में तो आपको फिर भी होम पोस्टिंग मिल सकती है, क्योंकि बैंकिंग सेक्टर में जो पीएसयूज होते हैं वो छोटे छोटे गाँव में, शहरों में भी रहते हैं। आरबीआई असिस्टेंट के अंदर इतना ज़रूर है कि जिस जोन स्टेट से आपने अप्लाई किया, अगर आप प्रमोशन नहीं लेते हैं तो लाइफ टाइम वहाँ रह सकते हैं। लेकिन RBI Grade B में ऐसा नहीं होता है। RBI Grade B के अंदर आपको जो है पोस्टिंग मेट्रो सिटीज़ के अंदर आती है और इनिशियल पाँच साल जो आपकी पहली पोस्टिंग आती है उसमें एट्टी से सेवेंटी परसेंट चांसेस यही रहते हैं कि बम्बई बम्बई के अंदर आपकी पोस्टिंग आए, क्योंकि इनको मैक्सिमम स्टाफ की ज़रूरत वहीं होती है, इनका हेड ऑफिस वहीं होता है, तो इनको स्टाफ की ज़रूरत भी वहीं पड़ती है। तो अगर आपको मेट्रो सिटीज़ में रहने के अंदर प्रॉब्लम है तो आप ये जॉब के अंदर पहले से जाने के पहले सोच लें, क्योंकि आपको मेट्रो की लाइफ ही पूरे तरीके से जीनी पड़ेगी। कई लोग ये बोलते हैं कि हमको ट्रैफिक और जो पॉल्यूशन वगैरह रहता है, कई लोगों को इन सब चीज़ों से प्रॉब्लम रहती है, वो थोड़ी रिलैक्स लाइफ चाहते हैं। तो RBI Grade B के अंदर ऐसा नहीं होता है, आपको मेट्रो सिटीज़ में रहनी पड़ती है। हालांकि इनके सैलरी पर्क्स अलाउंसेज इतने सारे होते हैं कि आप मेट्रो सिटी के अंदर भी अच्छी लाइफ जी सकते हैं। इसके बाद दूसरी चीज़ इनकी ये है कि जो इनका टेन्योर रहता है पूरा RBI Grade B का, और जब भी प्रमोशन वगैरह भी आपका बाद में होगा तो ऑलमोस्ट आपको आठ से दस साल अपने पूरे तीस से पैंतीस साल के टेन्योर के अंदर आपको बम्बई के अंदर गुजारने पड़ेंगे, क्योंकि मैंने जैसे शुरू में बताया कि इनको स्टाफ की ज़रूरत वहीं ज़्यादा पड़ती है, तो आप दूर नहीं भाग सकते हैं। अगर किसी को बम्बई के अंदर पोस्टिंग नहीं लेनी है, उसके शहर से बहुत दूर है, तो ये चीज़ पहले से ध्यान रखें कि आपको आठ से दस साल तो मिनिमम वहाँ पे गुजारने ही पड़ेंगे। इसके बाद एक और अननोन फैक्ट इनका ये रहता है कि RBI Grade B कभी भी अपना यूट्यूब चैनल वगैरह या सोशल मीडिया पे ज़्यादा एक्टिव नहीं रह सकते हैं, ये खुद का चैनल रन नहीं कर सकते हैं। कुछ एक ने अपने अपने चैनल बनाए थे, आपने देखा होगा, लेकिन जैसे ही उनका सिलेक्शन होता है तो बाद में वो अपने चैनल्स जो हैं वो बंद कर देते हैं, क्योंकि आरबीआई की जो पॉलिसीज है वो स्ट्रिक्ट रहती है सोशल मीडिया को लेके, वो अलाउ नहीं करती अपने एम्प्लॉयज़ को सोशल मीडिया पे एक्टिव रहने के लिए। इसके अलावा कई लोग ये सोचते हैं कि इस जॉब प्रोफाइल में आपको फाइनेंशियल और इकोनॉमिक पॉलिसीज़ बनाने का मौका मिलेगा, तो ऐसा नहीं रहता है। इसके अंदर डेस्क वर्क रहता है, आपका उसके अंदर डायरेक्ट रोल कुछ भी नहीं होता है। इसके अंदर इकोनॉमिक पॉलिसीज़ देश के बारे में बनाने का जो टॉप लेवल मैनेजमेंट होते हैं, ये सारी चीज़ें वहीं पर डिसाइडेड रहती है। नीचे RBI Grade B के पास इतनी पावर नहीं रहती है कि वो इकोनॉमिक पॉलिसीज़ या फाइनेंशियल पॉलिसीज़ के अंदर कुछ चेंजेस कर दे। उनका पूरे तरीके से डेस्क वर्क रहता है जो आपको कंप्लीट करना रहता है।
इसके अलावा एक चीज़ और है कि कई बार लोग ये सोचते हैं कि RBI Grade B की जो जॉब है उसके अंदर जैसे आईएएस वगैरह होते हैं तो आपको पावर ज़रूर रहेगी, आप किसी भी मतलब डिपार्टमेंट में जाके आप जैसे लोग मानते हैं कि काफ़ी पावर इस जॉब के अंदर रहेगी, लेकिन ऐसा नहीं है। आपके पास कोई पावर नहीं रहती है जैसे आईएएस के पास रहती है, आईआरएस के पास रहती है। ये तो, ये एक तरीके से बैक ऑफिस जॉब होती है जो आपको टेन टू फाइव की जॉब रहती है। आपको ऑफिस जाना पड़ता है सुबह और फिर आपको शाम होती है, आप ऑफिस से निकल के आपको वापस घर आना पड़ता है। तो अगर आप ऐसी लग्जरी चाहते हैं कि आपके पास खूब पावर हो, अगर आप कहीं जाएँ तो उसके बाद आप, अगर हम जैसे इसके अंदर डिपार्टमेंट होते हैं, अगर आप इंस्पेक्शन डिपार्टमेंट में हैं तो फिर भी हम कह सकते हैं कि जो नीचे Public Sector Banking के अंदर आपको जाने का मौका मिलता है तो वहाँ आपके पास थोड़ी बहुत पावर रहती है। लेकिन अदरवाइज अगर आप सोचेंगे कि जैसी पावर आईएएस में रहती है, आईआरएस में रहती है, क्योंकि इनकी सैलरी ऑलमोस्ट सेम होती है, तो आपको पावर भी वैसे ही मिलेगी, फील्ड वर्क करने को मिलेगा, थोड़ा सा आपको एग्रेसिव जॉब रहेगी, तो वैसा इसके अंदर नहीं रहता है। जॉब काफ़ी जो है इसके अंदर डिप्लोमेटिक स्टाइल में आपको जॉब करनी पड़ती है। इतना ज़्यादा आपके पास ये नहीं रहेगा कि आपको बहुत ज़्यादा एक्सपोजर इसके अंदर मिलने के चांसेस हैं। तो ये कुछ एक चीज़ें RBI Grade B की मैंने आपको ऐसी बताई है जो ऑलमोस्ट लोगों को पता नहीं रहती है, जब वो जॉब ज्वाइन करते हैं उसके बाद उनको ये चीज़ें समझ में आती है। इसके साथ ही मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि अगर आप में से कोई भी RBI Grade B, SEBI, NABARD इन सब रेगुलेटरी बॉडीज़ की तैयारी करना चाहता है तो हमारा कूपन कोड Anuj jindal coupon code लगा सकता है। मैं लिंक और कूपन कोड नीचे डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में शेयर कर रहा हूँ, तो आप वहाँ से जाके इसकी पूरी डिटेल देख सकते हैं। तो दोस्तों कैसा लगा आपको हमारा वीडियो? अगर RBI Grade B के बारे में आप और कोई चीज़ पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप करें और हमारी चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।